हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश एनसीईआरटी क्लास एट्थ का chapter eight a short monsoon diary. इस चैप्टर में ऑथर ने अपने मानसून के बारे में एक पूरी डायरी लिखी है। मतलब वहाँ पे जिस टाइम पे वो रहते थे उस टाइम मानसून चल रहा था, मानसून में क्या-क्या होता था, पूरा का पूरा जो सीन होता था नेचर का, वो उन्होंने अपनी डायरी में लिखा हुआ है। तो डायरी क्या होती है? डायरी होती है जैसे कि आप डे टू डे की आपकी कोई भी चीज़ें हैं, आप अगर उनको कहीं पर नोट कर रहे हैं डेट के साथ कि पूरे दिन में क्या हुआ, और डेली अगर आप इवेंट किसी चीज़ में, किसी कॉपी में या किसी डायरी में नोट करते हैं तो उसी का पूरा एक फॉर्मेट जो है, ये ऑथर की डायरी का फॉर्मेट हमें इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। और मोस्ट फेमस जो वर्ड की मतलब डायरी है, काफ़ी ज़्यादा फेमस, वो डायरी ऑफ एनी फ्रैंक है। और इसमें ये वाली जो हम स्टोरी पढ़ रहे हैं ये रस्किन बॉन्ड की डायरी में से ली गई है। तो पार्ट वन है इसका, June twenty four, the day first day of monsoon mist and it's strange how all the birds fall silent as the mist comes climbing up the hill. तो ये पहला दिन था मानसून मिस्ट का। मिस्ट का मतलब होता है धुंध। जब जो छोटी-छोटी वाटर की ड्रॉपलेट्स हवा में लटकी हुई होती हैं तो धुंध सी बन जाती है, उसको मिस्ट बोलते हैं। तो मानसून का पहला दिन था और काफ़ी ज़्यादा मिस्ट थी, काफ़ी धुंध हो रही थी और अजीब सी, स्ट्रेंज का मतलब होता है अजीब, स्ट्रेंज सा साइलेंस था। मतलब बर्ड्स जो थी, चिड़ियाँ बिल्कुल चुप थीं और ऐसा लग रहा था जैसे कि वो देख रही हो कि जो मिस्ट है वो ऊपर की तरफ किस तरीके से क्लाइंब कर रही है, पहाड़ों पे चढ़ रही है। Perhaps that's what makes the mist so melancholy. तो शायद यही बात है, परहैप्स का मतलब होता है शायद, शायद यही बात है कि ये जो मिस्ट है, धुंध है, ये पूरे के पूरे मतलब मौसम को मिलांकली सा बना देता है, मतलब दुखी सा, वेरी सैड सा बना देता है, क्योंकि बर्ड्स की आवाज़ नहीं होती है, शांति होती है बहुत ज़्यादा। Not only does it conceal the hill, it blankets them in silence too. और ये धुंध जो होती है ये सिर्फ और हिल्स को सिर्फ छुपाती ही नहीं है, कंसील का मतलब होता है छुपा देना, ये हिल को सिर्फ छुपाती नहीं है, ये ऐसा लगता है जैसे ब्लैंकेट उड़ा दिया हो, चाय मतलब चादर उड़ा दी हो साइलेंस की, मतलब पूरी शांति की चादर उड़ा दी हो पहाड़ों को। Only an hour ago the trees were ringing with bird sound. सिर्फ एक घंटे पहले ही जो पेड़ थे वो चहचहा रहे थे चिड़ियों की आवाज़ से। And now the forest is deathly silent as though it were midnight. और अब क्या है, ये जो मिस्ट आ गया है इसकी वजह से जंगल है उसमें डेथली साइलेंस है, ऐसा लग रहा है जैसे कुछ जान ही ना हो इस जंगल में, और ऐसा लग रहा था जैसे कि आधी रात हो। Through the mist, Biju is calling to his sister. I can hear him running about on the hillside, but I cannot see him. तो मैं मतलब वहाँ पे क्या था, ऑथर आगे बोलते हैं कि कोई होगा बिज्जू, वो अपनी सिस्टर को, अपनी बहन को बुला रहा था, तो ऑथर को उसकी आवाज़ तो सुनाई दे रही थी मगर मिस्ट की वजह से वो उसको देख नहीं पा रहे थे। <clears throat> सॉरी। अब जून 25 नेक्स्ट डे का उनकी डायरी का है। Some genuine Early monsoon rain, warm and humid and not that cold high altitude stuff we have been having all the year. तो फिर इसमें मानसून अब आ चुका है, तो जेन्युइन मतलब सच्ची, जो जेन्युइन का मतलब होता है सच, सही चीज़ जो होती है वो होती है जेन्युइन। सुबह का मतलब मानसून का मौसम था, हल्की हल्की बारिश हो रही थी, हल्की गर्मी थी, मौसम जो था वो ह्यूमिड था, मौसम में काफ़ी ज़्यादा नमी थी, ठंड तो नहीं थी वहाँ पर, मगर जो मौसम था वो ऐसा मानसून का सा था, ना ही ठंड थी ना मतलब गर्मी थी हल्की हल्की सी, और बारिश जैसा कुछ मौसम हो रहा था। The plants seem to know it too, and the first cobra lily rears its head from the fern as I walk up to the bank and post office. और ऐसा लग रहा था कि प्लांट्स को भी ये पता है कि मानसून का सीज़न जो है आ गया है। जो लिली कोबरा, लिली कोबरा एक फ्लावर होता है जो इसमें साइड में दिखाया हुआ है ना, यही है ये। इसने भी क्या किया था, अपना जो सर है वो पीछे की तरफ मोड़ लिया था। रियर का मतलब होता है बैकवर्ड साइड, इसने अपना सर पीछे की तरफ मोड़ लिया था। और फर्न एक टाइप का एनिमल होता है, फ्लावरलेस प्लांट होता है, जिसकी जो मतलब फेदर जैसी लीव्स होती हैं, तो उस पे से उसने मुंह पीछे कर लिया था। और मैं ऑथर जो बता रहे हैं कि वो देखते हुए जा रहे थे, ये सब जो बैंक और पोस्ट ऑफिस की तरफ वो जा रहे थे। The mist affords a certain privacy. जो मिस्ट होती है मतलब उसकी वजह से क्या हो जाता है, प्राइवेसी सी हो जाती है, मतलब कुछ ज़्यादा दिख नहीं पाता है तो थोड़ा सा प्राइवेट सा हो जाता है ना, ज़्यादा कुछ पता नहीं लगता है किसी भी चीज़ के बारे में आसपास क्या हो रहा है, क्योंकि धुंध होती है हर तरफ, साफ दिखता नहीं है। A schoolboy asked me to describe the hill station and valley in one sentence, and all I could say was a paradise that might have been. तो एक स्कूल के बच्चे ने उस टाइम पर मेरे से कहा कि डिस्क्राइब करो, बताओ हिल स्टेशन के बारे में और वैली के बारे में। वैली होता है हिल स्टेशन का जो एरिया होता है, पहाड़ों के बीच वाली जो समतल ज़मीन होती है जहाँ पर लोग रहते हैं, उसको वैली बोलते हैं। तो एक स्कूल के स्टूडेंट ने मुझसे कहा कि आ, मतलब हिल स्टेशन को आप अब डिस्क्राइब करो, तो उन्होंने कहा, ऑथर ने, एक ऐसा पैराडाइज, पैराडाइज का मतलब आप समझ सकते हैं एक ऐसा स्वर्ग जो शायद अब वहाँ पर नहीं था क्योंकि मिस्ट की वजह से वो छुप गया था। माइट have been, वहाँ पर कभी था बट अभी कुछ कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अब June 27, the rains have heralded the arrival of some seasonal visitors, a leopard and several thousand leeches. तो जो रेन थी वो अपने साथ लेके आई थी, अनाउंस कर दिया था। हेराल्ड का मतलब होता है अनाउंस्ड और बॉट the news. वो अपने साथ रेन जो है वो अपने साथ न्यूज़ लेके आ गई थी अराइवल की, आने की, किसकी, जो सीजनल विजिटर्स होते हैं, जो सीजन के साथ आते हैं। कौन? लेपर्ड। लेपर्ड जानवर होता है ना एक, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो इंग्लिश में लेपर्ड बोलते हैं, हिंदी में बाघ तो नहीं बोलते हैं उसको, चीता भी नहीं बोलते हैं, मतलब बाघ और चीते जैसा ही होता है लेपर्ड जो होता है।
वो मानसून के साथ साथ जो लेपर्ड्स हैं और बाकी सारे काफ़ी सारे थाउजेंड ऑफ लीचेस, लीच सुना होगा ना आपने, जो खून चूस लेती है बॉडी पे लगने के बाद, वो लीच होती है। तो मानसून के साथ साथ लेपर्ड और लीचें भी आ जाती हैं। Yesterday afternoon the leopard lifted a dog from near the servants quarter below the school. कल की ही बात है कि जो लेपर्ड था उसने उठा लिया था एक जो सर्वेंट था उसके, मतलब सर्वेंट जो क्वार्टर हुआ करते थे स्कूल के पास, उसके उनमें से किसी के डॉग को, किसी के कुत्ते को उठा लिया था वहाँ से। और in the evening it attacked one of the Bijju's cow but fled at the approach of Bijju's mother who was screaming imprecations. तो सुबह के टाइम तो क्या किया था उसने, किसी डॉग को उठा लिया था, मतलब दोपहर के टाइम, आफ्टरनून के टाइम। फिर इवनिंग के टाइम वो आया था लेपर्ड बिज्जू की काउ के पास, मगर जो बिज्जू की मदर थी वो इम्प्रिकेशंस मतलब गंदे गंदे से कर्सेस का मतलब बद्दुआएं देती हुई वो जब बाहर की तरफ आई तो लेपर्ड वहाँ से भाग गया था। As for the leeches, I shall soon get used to little bloodletting every day. और मतलब जैसे कि लीचेस की तरह ही धीरे धीरे, जैसे कि स्टार्टिंग में हम पहले देख लेते हैं कि ब्लड लेटिंग का मतलब losing blood. Decades ago leeches were used to remove bloods from a patient's body. मतलब पेशेंट की बॉडी से बहुत सदियों पहले लीचेस की हेल्प से इम्प्योर ब्लड को निकाल दिया जाता था। तो ऑथर बोलते हैं कि अब जल्दी ही मतलब जैसे मानसून का सीज़न है, मिस्ट हो जाएगी, तो धीरे धीरे क्या होगा, ऐसा लगने लगता है जैसे कि धीरे धीरे बॉडी में से भी उसी तरीके से ब्लड निकल रहा हो, जैसे कि लीचेस जो हैं ब्लड निकालती हैं, चूसती हैं बॉडी में से। आगे देखते हैं, other new arrivals are the scarlet minivets, the yellow females, the females are yellow. मतलब स्कारलेट मिनीवेट्स एक टाइप का फ्लावर होता है, bright red, sorry scarlet minivet होती हैं, बर्ड होती हैं रेड कलर की, तो स्कारलेट मिनीवेट बर्ड होती हैं। और flitting silently among the leaves like brilliant jewels. Flitting का मतलब होता है मूव क्विकली, मतलब फुदकना, इधर उधर फुदकती रहती हैं वो बर्ड्स जो हैं, जैसे कि कोई गहने हो, बहुत ही चमकीले गहने इधर उधर फुदक रहे हों। ये चैप्टर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा है क्योंकि इसमें उन्होंने ऑथर ने नेचर को डिस्क्राइब किया हुआ है, प्लांट्स ऐसे दिखते हैं, बर्ड्स ऐसी दिखती हैं, फूल ऐसे दिखते हैं, और वर्ड्स भी काफ़ी डिफिकल्ट यूज़ किए गए हैं, इसलिए मैं आपको एक एक चीज़ का एक्सप्लेन करती हुई चल रही हूँ मीनिंग। तो flittering silently among the leaves like brilliant jewels, no matter how leafy the trees, these brightly colored birds cannot conceal themselves, although by remaining absolutely silent they sometimes contrive to go unnoticed. तो ये चाहे, अ, जो पेड़ हैं वो कितने ही हरे भरे क्यों ना हो, मगर ये जो बर्ड्स हैं ये खुद को कंसील नहीं कर पाती हैं, मतलब छुपा नहीं पाती, क्योंकि इनका जो कलर होता है वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होता है। मगर कभी-कभी क्या हो जाता है, ये खुद को, अ, मतलब छुपा पाती हैं जब ये बिल्कुल ही शांत हो जाती हैं। देखिए कॉन्ट्रीव का मतलब होता है to do something although with difficulty, कुछ करना मुश्किल से करना मगर उसमें सक्सेसफुल हो जाना। तो कभी-कभी सक्सेसफुल हो जाती हैं खुद को छुपा पाने में, क्योंकि बिल्कुल चुप हो जाती हैं जब। Along came a pair of drongos Unnecessarily aggressive chasing the minivets away. Drogons होती है एक सॉन्ग बर्ड होती है with a stout build. Stout का मतलब होता है मतलब स्ट्रॉन्ग सी, मोटी सी जो होती है ना, उसको स्टाउट बोलते हैं। तो जो ड्रोंगो होती है वो उसकी बिल्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग सी होती है, तो इसलिए वो जो ये वाली जो बर्ड्स होती हैं स्कारलेट मिनीवेट, इनको पीछे पीछे भागते हुए थोड़ा थोड़ा सा परेशान करती रहती है। चेजिंग का मतलब होता है पीछे की तरफ मतलब भागना सा। A tree creeper moves rapidly up the trunk of the oak tree, snapping up insects all the way. Now that the rains are here, there is no dearth of food for the insectivorous birds. तो जो ट्री होते हैं, क्रीपर जो होते हैं ना, वो ट्री के ऊपर चढ़ने वाले प्लांट्स होते हैं, उनको क्रीपर बोलते हैं। क्रीपर जो रैपिडली मूव कर रहे होते हैं, तेज़ी से चढ़ रहे होते हैं पेड़ के ट्रंक पे, पेड़ के तने पे, किसके? ओक ट्री के। और जो आ, बाकी जो बर्ड्स होती हैं मानसून के टाइम पे, उनके लिए जो कीड़े खाने वाली बर्ड्स होती हैं, इंसेक्टिवोरस कीड़े खाने वाली बर्ड्स, उनके पास कोई भी कमी नहीं रहती है मानसून के टाइम पे, उनको आराम से कीड़े खाने के लिए मिल जाते हैं। अब इसका सेकेंड पार्ट है, सेकेंड पार्ट भी चलिए अब इसी में देख लेते हैं। अगस्त टू आ गया है अब। All night the rain has been drumming on the corrugated thin reef there, sorry corrugated thin roof. तो पूरी रात जो है वो बारिश पड़ने लगी। ड्रमिंग मतलब तेज़ तेज़ आवाज़ें कर रही थी। कॉरुगेटेड मतलब शेप्ड इनटू फोल्ड्स, मतलब जो काफ़ी ज़्यादा फोल्ड्स में बनी हुई लपेटी हुई सी जो रूफ थी, छत थी, उस पर। There has been no storm, no thunder, just the steady swish of a tropical downpour. It helps me to lie awake at the same time, it doesn't keep me from sleeping. तो उसकी जो आवाज़ें थी ना बारिश की, जो डाउनपोर हो रहा था, उसकी वजह से मतलब इतनी आवाज़ें हो रही थी कि मैं सो नहीं पा रहा था। एक तरह से मैं सो भी रहा था, उसकी आवाज़ को भी सुन रहा था। इस तरीके की कंडीशन थी कि लेटे हुए तो हैं बेड पे, सोने की कोशिश कर रहे हैं, बट आवाज़ों की वजह से कोई नींद नहीं आ पा रही है। It is a good sound to read by the rain outside, the quiet within it, although tin roofs are given to springing unaccountable leaks, there is feeling of being untouched by and yet in touch with the rain. इसमें थोड़ी सी पोएटिक लैंग्वेज अब जो है हमारे ऑथर ये यूज़ कर रहे हैं। इसमें ऐसा बोल रहे हैं कि जो छत थी उसमें कुछ कुछ छेद से थे, उन छेदों, उन छेद में से क्या है बारिश निकल के मतलब थोड़ी थोड़ी मेरे पे गिर रही थी, लीक हो रही थी वहाँ से, मुझे वो टच भी कर रही थी, फिर भी ऐसा लग रहा था जैसे मुझे वो टच नहीं कर रही है। इस टाइप की बातें बोलते हैं। आप अगस्त थ्री पे आ जाते हैं। The rain stops, बारिश बंद हो गई, क्लाउड्स जो हैं वो दूर जाने लगे, ब्रेकअप होने लगा क्लाउड्स का, इधर उधर दूर की तरफ जाने लगे, और सन जो है वो स्ट्राइक करने लगा हिल पे, लेफ्ट साइड से सन उस पर उगने लगा। वुमेन जो थी वो चॉप करने लगी स्टिक्स को। चॉप का मतलब होता है काटना, स्टिक्स का मतलब होता है पतली पतली बारीक बारीक लकड़ियाँ। और फिर ऑथर बोलते हैं कि मैं सुन पा रहा था tinkle of cow bells, cow bells, मतलब टिंकल मतलब आवाज़, आवाज़ काउ बेल्स की। और जो ओक ट्री था उस पर जो क्रो था वो मतलब बैठा हुआ था और शेक कर रहा था, हिल रहा था, रेन ड्रॉप्स को थोड़ा अपने फेदर जो है ना उसको मतलब अपने फेदर्स पे से रेन ड्रॉप को गिरा रहा था और क्लॉज जो उसके पैरों के पंजे होते हैं उसमें से भी वो उसको हटा रहा था डिसकॉन्सोलेटली मतलब अनहैप्पीली मतलब दुखी होके। और जो वाटर है वो ड्रिप कर रहा था नीचे की तरफ लीक कर रहा था, ऐसा जैसे कि जो ड्रेन पाइप्स होते हैं ना उसमें से वाटर लीक कर रहा था नीचे की तरफ। सडनली क्लीन और प्योर मतलब and suddenly clean and pure the song of the whistling thrush emerges like a dark sweet secret from the depths of the ravine. तो मतलब एक सडनली क्या हुआ, आवाज़ें आने लगी विस्लिंग की, जैसे कोई सीटी बजा रहा हो। और मतलब क्या हुआ, एकदम से एमर्ज थ्रश एमर्ज होके आ गया, जैसे कि डार्क स्वीट सीक्रेट हो, कोई बहुत ही प्यारी सी कोई आवाज़ें सी आने लगी डेप्थ्स में से, गहराइयों में से, किसकी, रिवाइन की। रिवाइन का मतलब होता है वैली, जहाँ पर पे लोग रहते हैं, मतलब पहाड़ों के बीच में जो लोग रहते हैं ना समतल ज़मीन पे, वो रिवाइन होती है, वहाँ पे से स्वीट सी प्यारी प्यारी सी आवाज़ें आने लगी। अब अगस्त ट्वेल्व आ गया। Endless rain and a permanent mist. We haven't seen the sun for eight or nine days. अब जो है कि एंडलेस रेन मतलब बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही थी और परमानेंटली पूरे टाइम के लिए मिस्ट जो थी धुंध छाई हुई थी और हमने सूरज नहीं देखा था आठ या नौ दिन से। एवरीथिंग डैम्प एंड सॉगी, हर चीज़ जो थी वो अजीब सी मतलब डार्क डार्क सी और मतलब बहुत ही सॉगी सी गंदी सी अजीब सी मतलब चिपक चिपक सा होता है ना, अजीब सा मौसम हो रहा था, ये कहने का मतलब है। Nowhere to go, pace the room, look out of the window at a few wobbling umbrellas, at least it isn't cold. तो मतलब कुछ भी नहीं दिख रहा था, अजीब सा था सब कुछ, रूम में रहो, विंडो के बाहर देखो तो सिर्फ अम्ब्रेला ही, मतलब छाते ही छाते थे। बट चलो ये बात ठीक थी कि सही था, बारिश हुई थी मगर ठंड नहीं थी वहाँ पे। Hill sides are lush at late monsoon flowers begin to appear, wild balsams, dahlias और बेगोनियाज एंड ग्राउंड ऑर्किड्स। अब हिल साइड में क्या होता है, लश ग्रीन हो गई थी, मतलब भर गई थी बिल्कुल जो फ्लावर्स से और बालसम आ गए थे, सब फ्लावर्स के नाम है, बालसम, डहलिया, बिगोई और ऑर्किड्स। ऑर्किड्स होते हैं बड़े सुंदर सुंदर से, बहुत सारे गुच्छे होते हैं फ्लावर्स के। तो अब अगस्त थर्टी वन, अब लास्ट डे ऑफ अगस्त था, जो लश मानसून था, जो ग्रोथ हुई थी वो अपनी पीक पर थी, मतलब मानसून से जो पेड़ पौधे फूल वगैरह आ गए थे वो बहुत ज़्यादा अपनी पीक पे थे, सबसे ऊपर थे, अब बहुत ज़्यादा फैल गए थे। और जो seeds of the cobra lily are turning red, signifying that the rate are that the rains are coming to an end. और अब क्या था, जो लिली कोबरा था उसके जो सीड्स थे, उसके बीज थे रेड कलर के होने लगे थे, ये सिग्निफाई कर रही थी वो चीज़ कि अब जो रेन है वो जाने वाली है। और कुछ ही दिनों में जो फर्न्स होते हैं, एक टाइप का मतलब वो होते हैं प्लांट्स टाइप के होते हैं छोटे छोटे से, और वो क्या थे, वो भी येलो कलर के होने लगे थे। But right now they are still firm green and upright. अभी तो थोड़े थोड़े ग्रीन थे बट थोड़े टाइम में वो येलो होने वाले थे। Ground orchids, mauve lady slipper and the white butterfly.
Orchids put on a fashion display on the grassy slopes of Landour. मतलब यही है, सारे के सारे प्लांट्स जो थे वो पहले मतलब डिस्प्ले कर रहे थे और अब जब रेन सीजन, रेनी सीजन जाने वाला थे, सारे प्लांट्स के नाम हैं, अलग अलग फूलों के नाम हैं। इनका हिंदी में जो नाम है वो इनसे भी ज़्यादा टफ होते हैं, इसलिए मैंने नहीं बता रही हूँ क्योंकि वो भी नहीं याद रहेंगे तो, और लिखने तो हम इंग्लिश वाले ही हैं तो इसलिए इंग्लिश वाले लर्न कर लीजिए दो तीन नाम इसमें, जिसके ऑर्किड्स, मॉव लेडी स्लिपर्स, फिर वाइट बटरफ्लाई, फिर ऑर्किड्स, ये जो है ये वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं और ग्लासी स्लोप होता है जगह का और मतलब काफ़ी अच्छा लग रहा होता है। मगर अब क्या है, मानसून सीजन जाने वाला है तो ये चीज़ें भी धीरे धीरे फीकी पड़ने वाली हैं। Wild dahlias, red, yellow, magenta rear their heads from the rocky crevices where they have taken hold. तो ये सारे के सारे जो फूल हैं ये अपना रियर मतलब निकाल रहे थे अपना सर कहाँ से, रॉकी क्रिवाइसेस। ये होते हैं छोटी नैरो बारीक बारीक सी जो ओपनिंग्स होती हैं, खुली जगह होती है चट्टानों में, वो होती हैं क्रिवाइसेस। जैसे क्रैक से नहीं पड़ जाते चट्टानों में जो कुछ अलग सा निकलता हुआ दिख रहा होता है, तो वो क्रिवाइसेस होते हैं। Snakes and rodents flooded out their ho- flooded out of their holes and burrows, take shelter in roofs, attices and godowns. तो जो सांप होते हैं, रोडेंट्स जैसे कि चूहे और रेंगने वाले जानवर, वो बाहर निकल के आ जाते हैं अपने होल से, अपने जो उन्होंने बिल बना रखे होते हैं जो, और आ, वो शेल्टर लेने लगते हैं, मतलब छाँव में जाने लगते हैं किसी छत के, गोडाउन, अटाइसेस वगैरह के, जहाँ पे कोई छत सी जगह हो जिसमें वो नीचे बैठ सकें। A shrew weak of eyesight blunders about the room much to the amusement of the children. मतलब श्रू का मतलब क्या होता है, वो होता है च-, वो चुचुंदर नहीं होती है, उसको हम लोग चूहे जैसी दिखती है, पतली सी बारीक सी होती है, वो श्रू होती है। तो उसके मतलब आईसाइट वीक होती है, वो रूम में इधर उधर घूम रही होती है और बच्चों की अम्यूज़मेंट हो रही होती है, बच्चों को बड़ा मज़ा आ रहा होता है उसे देख के। फिर don't kill it admonishes their grandmother, chuchundars are lucky, they bring money. तो जो ग्रैंड मदर होती हैं वो एडमोनिश करती हैं, मतलब सावधान करती हैं कि इसको चुचुंदर को मत मारना, ये बहुत लकी होती हैं और ये जो है लेके आती हैं मनी, ये पैसे लेके आती हैं। And sure enough I receive a cheque in the mail, not a very large one but welcome all the same. फिर ऑथर बोलते हैं कि हाँ ऐसा शायद कुछ हो भी गया था, शायद लक लेके आती हूँ, मुझे एक चेक मिल गया था, मेरे पास चेक आया था, मतलब वो काफ़ी बड़ा नहीं था बट हाँ ठीक है कम भी था, तो फिर भी मैं उसको welcome करता हूँ। अब अक्टूबर थ्री आ गया है। We have gone straight from the monsoon into the winter rain, snow at higher altitudes. मतलब अब मानसून से क्या हो गया, विंटर वाली बारिश पड़ने लगी और जो बर्फ़ थी वो जमने लगी थी ऊंची, मतलब ऊंची ऊंची चट्टानों पे, हाई ऑल्टीट्यूड मतलब ऊंचे ऑल्टीट्यूड, जैसे कि ऊंची ऊंची माउंटेन के ऊपर बर्फ़ जमने लगी थी। After an evening hailstorm the sky and hills are suffused with beautiful golden light. और शाम के टाइम क्या होता था, हेल स्टॉर्म हुआ था, मतलब वो होता ना बर्फ़बारी हुई थी और जो हिल्स थी वो पूरे फैल गई थी, उस पर क्या ब्यूटीफुल गोल्डन लाइट, मतलब शाम के टाइम जो बर्फ़ थी, जो हेल स्टॉर्म हुई थी, उस पर जब सूरज की रोशनी पड़ी तो येलो कलर की वो चमकने लगी थी।
फिर जनवरी ट्वेंटी सिक्स आए winter rains in the hills मतलब विंटर की जो रेन होती है पहाड़ों में वो। और hushed silence of the house when I am quite alone and my friend was and my friend who was here has gone. It is very lonely, very very quiet as I sit in a liquid silence, a silence within, surrounded by the rhythm of rain, the steady drift of water on leaves, on lemons, on roof, drumming on dredged dahlias and window panes. मतलब काफ़ी बड़ा हो गया है फुल स्टॉप नहीं मिल रहा है मुझे कहाँ पे। तो अब जनवरी सिक्स है विंटर की रेन पड़ रही है, ये आ, मतलब बोलते हैं जो ये ऑथर हैं कि बिल्कुल मतलब साइलेंस हश साइलेंस है साइलेंस फैला हुआ है पूरे घर में, मैं अकेला सा हूँ घर में, मेरा सिर्फ फ्रेंड है वहाँ पे, फिर वो बाहर गया हुआ है, इसलिए मैं काफ़ी लोनली सा फील कर रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा शांति है वहाँ पे और लिक्विड साइलेंस है, बहुत शांति है, मेरे अंदर भी शांति है और surrounded by rhythm of rain, मैं रिदम सुन रहा हूँ, क्या? बारिश की रिदम, बारिश की आवाज़, बारिश का जो म्यूज़िक होता है और वो किस तरीके से गिर रही है, जो वाटर है लीव्स पर, लेमन्स पर, नींबुओं पर और रूफ पे, छत पर, और दहलियाज जो ड्रमिंग मतलब साउंड कर रही हैं, आवाज़ें कर रही हैं, जो दहलियाज हैं विंडो के पेन्स पर, विंडो के साइड्स में, मतलब पूरा का पूरा ऑथर एक एक चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हैं कि बारिश कहाँ कहाँ कैसे कैसे करके पड़ रही है हमारे हाउस पे, और मतलब यही पूरा का पूरा बता रहे हैं कि किस तरीके से वो बारिश पड़ रही है, किस तरीके से मुझे उसकी आवाज़ आ रही है। केरेस का मतलब टचिंग और होल्डिंग लविंगली, वो किस तरीके से प्यार से हाउस पे गिर रही है और प्यार से उसको होल्ड कर रही है। As I pause near the window the rain stops and starts again and the trees no longer green but grey menace me with their loneliness. तो अब मैं रुक गया था विंडो के पास, जैसे मैं रुका बारिश भी रुक गई और फिर वो फिर से शुरू होने लगी। अब ट्रीज़ जो थे वो ग्रीन नहीं थे, वो ग्रे से हो चुके थे, थोड़ा सूख से चुके थे। और मिनास जो होता है थ्रेटन, मतलब डरा रहे थे मुझे अपनी लोनलीनेस से, मतलब उन पे बर्ड्स नहीं थी, कोई पेड़ पक्षी नहीं थे, फल नहीं थे, तो वो काफ़ी लोनली थे, इसलिए वो उनका जो मिनास था मुझे थ्रेटन कर रहा था, उनका अकेलापन मुझे थ्रेटन कर रहा था, ऐसा ऑथर बोलते हैं। अब मार्च ट्वेंटी थ्री, लेट मार्च का टाइम आ गया है, विंटर ख़त्म हो गया है। The blackest cloud I have ever seen squatted over Mussoorie and then it hailed marbles for half an hour. Nothing like a hailstorm to clear the sky. Even as I write, I see rainbow forming. फिर वो आगे बताते हैं मार्च आ गई थी, विंटर ख़त्म हो गए थे, फिर बहुत ज़्यादा काले घने बादल जो थे वो छाए हुए थे मसूरी पे। और फिर क्या हुआ, मार्बल हेल्ड हुए, मतलब फिर से हल्की सी बर्फ़बारी हुई लगभग आधे घंटे की, और मतलब हेल स्टॉर्म जैसा तो नहीं था, मतलब हल्की फुल्की सी बर्फ़बारी सी हुई थी। फिर आसमान साफ़ हो गया था और जब आसमान साफ़ हुआ और जब मैं ये लिख रहा था तो मैं देख सकता था कि रेनबो बन रहा है आसमान में। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। काफ़ी बोरिंग, थोड़ा बोरिंग सा चैप्टर था, पर्सनली मुझे तो बोरिंग लगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नेचर को डिस्क्राइब किया गया था इस चैप्टर में और एक एक पर्टिकुलर डिटेल बोली गई थी, आपको कुछ चीज़ें तो लर्न करनी पड़ेंगी इसमें। तो पर्टिकुलर कोई स्टोरी नहीं थी, जब स्टोरी होती है तो अच्छे से समझ में आ जाता है। फिर भी मैंने ट्राई किया समझाने का। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.